नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TIWARI CLASSES में। आज के इस वीडियो में PREMCHAND की कहानियाँ, इसके अंतर्गत एक बहुत ही महत्वपूर्ण कहानी कफन, इसी का कथासार या सारांश को जान लेंगे। किसी भी कहानी के कथासार या सारांश को जान लेने से उस कहानी से संबंधित जो भी प्रश्न पूछे जाते हैं उसका आंसर लिखना काफ़ी सहज हो जाता है। साथ ही अगर आप एमएचडी प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं तो ये आपके mhd10 का एक महत्वपूर्ण चैप्टर भी है। वैसे mhd10 के विभिन्न चैप्टर्स का वीडियो लेक्चर्स, समरी सब आपको इस चैनल में मिल जाएगा। आप चाहें तो इस चैनल के प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। साथ ही चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे इस चैनल में अपलोड होने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए देर न करते हुए जल्दी-जल्दी इस कहानी के कथासार को समझ लेते हैं। तो कफन कहानी के जो मुख्य पात्र हैं तो तीन पात्र हैं, उसमें से प्रमुख पात्र ये घीसू, साथ ही उसका पुत्र माधव और बहू बुधिया, ये दो भी अन्य पात्र हैं। तो इस तरह से इस परिवार में कुल तीन लोग हैं, घीसू, उसका बेटा और पुत्र वधू बुधिया। तो ये तीन है। कहानी के दोनों प्रमुख पात्र अर्थात घीसू और माधव दोनों ही आलसी और कामचोर है। घीसू एक दिन काम करता है तो तीन दिन आराम करता है। माधव भी आधा घंटा काम करता है और घंटा भर चिलम पीता रहता है। गांव में काम की कमी नहीं थी, परंतु उन दोनों को कोई मजदूरी पर बुलाना ही नहीं चाहता। उनका काम था रात में कहीं से लकड़ी तोड़ लाना, पेड़ों से गन्ने, आलू, मटर चुरा लाना और उसी प्रकार से अपना पेट वे भरते रहते थे। इनके पास घर के नाम पर एक झोपड़ी थी और बाकी संपत्ति के नाम पर घर में मिट्टी के दो चार बर्तन थे। फटे पुराने कपड़े पहनकर ये दिन काटते थे। जब बिल्कुल फांके रह जाते तो कोई ना कोई बहाना बनाकर मांग कर खाते थे। जिनसे वे एक बार उधार ले लेते थे फिर वो कभी उस उधार को चुकाते नहीं थे। यदि कोई मारता पीटता तो भी उन्हें कोई गम नहीं था। कर्ज से लदे थे तो भी इन्हें कोई चिंता नहीं थी। अभिशाप से घिरकर भी आराम से रह रहे थे। प्रेमचंद इनकी जीवन शैली पर व्यंग करते हुए कहते हैं कि अगर दोनों साधु होते तो उन्हें संतोष और धैर्य के लिए संयम और नियम की जरूरत बिल्कुल न होती।
घीसू के जीवन से साठ वर्ष निकल चुके थे, अर्थात साठ वर्ष से ज़्यादा उम्र हो गई थी। उनकी नौ संतानें थी, परंतु उनमें से केवल माधव ही बचा था। अब माधव भी अपने पिता के कदमों पर चल रहा था, मानो अपने पिता का नाम रोशन कर रहा हो। गत वर्ष पूर्व ही माधव की शादी हुई थी। उसकी पत्नी अत्यंत भोली और मेहनती थी। उसने आकर उनके खानदान को कुछ व्यवस्थित किया था। वह लोगों के घरों में काम करती और मजदूरी करके इन दोनों का पेट भरती थी। अब ये दोनों और ज़्यादा आराम परस्त हो गए थे। विवाह के एक वर्ष पश्चात माधव की पत्नी बुधिया प्रसव पीड़ा से कराह रही थी और झोपड़ी के बाहर बाप बेटे दोनों कहीं से चुरा कर लाए आलुओं को भून रहे थे। सर्दी की ठंडी रात थी, गांव सोया पड़ा था। झोपड़ी के अंदर बुधिया प्रसव वेदना से चिल्ला रही थी। वो इतनी पीड़ाग्रसित थी कि सुनने वाले का दिल दहल जाता था, परंतु वे दोनों भुने हुए आलू खाने में लगे थे। दोनों में से कोई बुधिया के पास जाना नहीं चाहता था। उनको एक दूसरे पर भरोसा नहीं था। अर्थात ये सोचते हैं कि अगर मैं जाता हूँ अंदर और जो रह गया यहाँ पर, अगर वो ये भुना हुआ आलू खा ले, अर्थात ये जैसे आलू खाने से मैं वंचित ना रहूं, इसके लिए कोई बुधिया के पास जाना भी नहीं चाहता। घीसू ने माधव को बुधिया के पास जाने के लिए कहा। माधव को भय था कि अगर मैं चल जाऊं तो ये भुना हुआ आलू खा लेंगे। दोनों में से कोई बुधिया के पास नहीं गया। इस तरह से वो प्रसव पीड़ा से चिल्ला रही थी, मगर इन दोनों को कोई फर्क नहीं पड़ता था। ये दोनों बैठे आराम से आलू खा रहे थे, है ना। वे बुधिया के तड़प तड़प कर मरने से भी चिंतित नहीं थे। वे सोच रहे थे कि अगर बुधिया मर जाए तो अच्छा ही होगा, क्योंकि वो इन सब दुखों से मुक्त हो जाएगी। तो इस तरह का सोच था उन लोगों के पास। आलू खाने के बाद दोनों ने पानी पिया और वहीं चादर ओढ़कर सो गए। बुधिया की कराह को उन्होंने अनसुना कर दिया। बेचारी रात भर तड़पती रही और अंततः उनके प्राण पखेरु उड़ गए। उसका बच्चा पेट में ही मर गया था। सुबह उठकर देखा तो मरी पड़ी बुधिया के मुख पर मक्खियां भिनभिना रही थी। सारा शरीर लहू से सना हुआ था। दोनों ने बनावटी रोना प्रारंभ किया, जिससे गांव के लोग इकट्ठे हो गए। कोई मृत बुधिया को देखता तो कोई उन्हें सांत्वना देता था। अब उन्हें बुधिया के दाह संस्कार के लिए लकड़ियां और कफन की चिंता थी।
दोनों रोते रोते जमींदार के पास गए। आंखों में दीनता के आंसू भरकर घिसू ने जमीन पर सिर रखकर कहा, सरकार, बड़ी विपत्ति में हूँ। माधव की घरवाली गुजर गई है। रात भर हम उसकी सेवा करते रहे, दवा दारू से जो भी हो सका सारा कुछ किया, लेकिन वो हमें दगा दे गई, अर्थात हम बचा नहीं सके। आपका गुलाम है, अब आपके सिवा कौन इसकी मिट्टी पार लगाएगा। जमींदार उनसे घृणा करते थे, तथापि उन्होंने दो रुपये फेंक दिए। फिर जमींदार की देखा देखी में दूसरे लोगों ने, है ना, बनिए महाजन ने भी कुछ पैसे दिए। इस तरह से कुल मिलाकर पाँच रुपये हो गए उन दोनों के पास। कहीं से अनाज मिल गया, किसी ने लकड़ी दी। आज पहली बार वे पाँच रुपये के मालिक बने थे। वो कफन खरीदने बाजार चले गए। बाजार जाकर वे सोचने लगे, कोई हल्का सा कफन ले लें, लाश उठाते हुए रात हो जाएगी, तब कफन पर किसका ध्यान जाएगा। उनके मन में विचार आया कि कैसा बुरा रिवाज है कि जीते जी तन ढकने को न मिला तो उसके मरने पर कफन चाहिए। कफन देखते देखते संयोग से वे मधुशाला के पास पहुंच गए, अर्थात शराब की भट्टी के पास पहुंच गए। उन्होंने शराब की एक बोतल खरीद ली और सामने की दुकान से पूरियां और चटनी भी खरीद ली। दोनों अपनी भूख को शांत करने लगे। बीच बीच में उन्हें कफन की भी चिंता हुई। उन्होंने सोचा कि पड़ोसी कफन का तो प्रबंध कर ही देंगे, हाँ अब की बार उन्हें पैसे ना मिलेंगे। आज बहुत दिनों बाद भरपेट खाने के बाद माधव ने बची हुई पूरियों की पत्तल भिखारी को भी दे दी, जो खड़ा उनकी और भूखी आंखों से देख रहा था। किसी को देने के गौरव का आनंद और उत्साह अनुभव पहली बार जिंदगी में इन्हें हुआ था। घिसू ने कहा, ले जा, खूब खा और आशीर्वाद दे। अंत में दोनों भोजन और नशे में मस्त होकर नाचने और गाने लगे। मधुशाला में सभी उनकी ओर देख रहे थे। वो चले भी, कूदे भी, गिरे भी, मटके भी, भटके भी और आखिरी नशे में मदमस्त होकर वहीं गिर पड़े। तो इस तरह से ये कहानी समाप्त हो जाती है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा, लाइक शेयर कर सकते हैं। चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।